Hello students, I am Rajiv Kumar, your maths teacher. बच्चों, आज मैं आपको एक्सरसाइज 4.5 के अंतर्गत क्वेश्चन 11 करवाने वाला हूँ। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन 11 क्या है। Find the inverse of the matrix 1 0 0 0 cos alpha sine alpha 0 sine alpha minus cos alpha if exist. Question बच्चों ये है कि आपको इस गिवन matrix का इनवर्स निकालना है अगर ये एग्जिस्ट करता है, यानी ये अस्तित्व में है तो। तो सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, let A is equal to जो matrix आपका दिया गया है उसको आप ए मान लें, वन ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे है zero cos alpha sine alpha zero sine alpha minus cos alpha. तो इस तरह से आपने ये एक matrix मान लिया। अब हम क्या करेंगे, इसका सबसे पहले डिटर्मिनेंट ए फाइंड करेंगे। डिटर्मिनेंट ए क्या होता है बच्चों, ये है डिटर्मिनेंट ए। तो इसको बस सबसे पहले आप क्या करें, डिटर्मिनेंट में लिख लें, यही सेम एलिमेंट्स रहेंगे, zero cos alpha sine alpha zero sine alpha और माइनस कॉस अल्फा। तो ये हमने सेम एलिमेंट में डिटर्मिनेंट लिख लिया और अब इसकी वैल्यू लिखेंगे। वैल्यू में इसका एक्सपेंड कर देते हैं। तो देखिए वन और ये बंद कर लिया, क्या आ गया, माइनस कॉस स्क्वायर अल्फा और माइनस का साइन स्क्वायर अल्फा और फिर माइनस ज़ीरो, ज़ीरो के साथ तो सब ज़ीरो हो जाएगा, लिखने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ये भी ज़ीरो हो गया। तो ये हमारा निकल कर आ रहा है minus one cos square alpha plus sine square alpha, और इसकी वैल्यू होती है जो cos square alpha plus sine square alpha लिखा है, इसकी वैल्यू होती है वन। तो हमने देखा ये हमारा माइनस का वन आ गया और ये जो माइनस वन है ये does not equal to zero है, तो इसका एग्जिस्टेंस है। तो यहाँ लिखेंगे इनवर्स, इनवर्स एग्जिस्ट्स, मतलब यहाँ पर जो हमको matrix दिया गया है इसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, यानी इसका अस्तित्व है और इनवर्स यहाँ निकाला जा सकता है। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले इसमें निकाला जाता है the matrix, the matrix of cofactors.
कोफैक्टर्स का यहाँ पर matrix बच्चों लेना है, तो देखिए किस तरह लिया जाएगा। कोफैक्टर्स यहाँ पर निकाले जाते हैं। कोफैक्टर्स के साइन को ध्यान में रखने के लिए हम प्लस माइनस प्लस इस तरह साइड में बना लेते हैं। Plus minus plus minus plus, ये माइनस है, और फिर लास्ट में प्लस माइनस प्लस। तो इस तरह से ये डिटर्मिनेंट के साइन हैं, ये इसमें कोफैक्टर्स के साइन में हम यूज करेंगे। तो सबसे पहले वन है, इसके बदले में हमें एक कोफैक्टर्स लिखना है। तो देखिए वन के बदले में क्या लिखा जाएगा, ये आपका कॉलम ये रो बंद कर लीजिए। तो देखिए यहाँ आया आपका माइनस का कॉस स्क्वायर अल्फ़ा, और फिर ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का साइन स्क्वायर अल्फ़ा आ गया। फिर ज़ीरो के लिए लिखेंगे तो आपका ये कॉलम ये रो बंद हो जाएगी। क्रॉस मल्टीप्लाई आपका इसका इसमें होगा और फिर इसका इसमें होगा, तो ये ज़ीरो आ जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए ये कॉलम और ये रो बंद कर लिया तो ज़ीरो माइनस ज़ीरो ये भी आपका ज़ीरो आ गया। तो इस तरह से हमने देखा कि हमारा जो कोफैक्टर्स के matrix है तो इसमें पहली लाइन आ गई है। अब दूसरी लाइन के लिए क्या करेंगे, ये रो ये कॉलम कवर कर लीजिए। तो देखिए ज़ीरो और फिर ये, यानी ये भी ज़ीरो आ जाएगा, तो यहाँ ज़ीरो लिख देते हैं। और फिर इसके बाद में जो सेकंड नंबर है यानी ये कॉस अल्फ़ा यहाँ पर लिखेंगे तो ये और ये बंद हो जाएगा। तो इधर से देखिए माइनस का कॉस अल्फ़ा आ रहा है, तो ये माइनस का कॉस अल्फ़ा यहाँ पर लिख दिया जाएगा, क्योंकि साइन प्लस का है, चेंज होगा नहीं। और फिर ये साइन अल्फ़ा है आपका, अब इसके बदले लिखना है तो ये और ये बंद कर लिया, साइन अल्फ़ा माइनस ज़ीरो, तो साइन अल्फ़ा ये प्लस का आ रहा है लेकिन ये साइन माइनस है, तो हम यहाँ पर माइनस का साइन अल्फ़ा लिख देंगे। और अब हम थर्ड रो तैयार कर रहे हैं कोफैक्टर्स की। तो ये ज़ीरो है तो आपका ये कॉलम और ये रो बंद हो गया। इधर से देखिए और इधर से देखिए ज़ीरो ही आ रहा है मल्टीप्लाई करने पर। और अब सेकंड नंबर यहाँ पर तो आपका ये और ये बंद हो गया, तो इधर से साइन अल्फ़ा आ रहा है लेकिन साइन माइनस है तो हम यहाँ पर माइनस का साइन अल्फ़ा लिख लेंगे। और फिर ये कॉस अल्फ़ा की जगह पर लिखना है तो ये और ये बंद हो गया, तो इधर से देखिए कॉस अल्फ़ा आ रहा है तो ये कॉस अल्फ़ा हमने लिख दिया। तो इस तरह से ये हमको एक matrix कोफैक्टर्स का फाइंड हो गया है। इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। ये माइनस वन है, हम लोगों ने यहाँ देखा था माइनस वन है, तो माइनस वन ज़ीरो ज़ीरो, नीचे है ज़ीरो माइनस का कॉस अल्फ़ा माइनस का साइन अल्फ़ा, और फिर लास्ट लाइन है ज़ीरो माइनस साइन अल्फ़ा और कॉस अल्फ़ा। तो इस तरह से ये matrix ऑफ कोफैक्टर्स हमको मिल गया है। अब हम एडजॉइंट ए निकालेंगे। एडजॉइंट ए, एडजॉइंट ए क्या होता है? ट्रांसपोज होता है इसका, यानी ट्रांसपोज ऑफ matrix of cofactors, यानी जो हमारा कोफैक्टर्स का matrix आया है उसका हमें ट्रांसपोज लेना है, यही एडजॉइंट ए होगा। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस इसमें आपका जो रो है वो कॉलम में चेंज हो जाता है, माइनस वन ज़ीरो ज़ीरो। फिर ये सेकेंड रो है, इसको कॉलम में आप चेंज कर लीजिए, ज़ीरो माइनस की कॉस अल्फ़ा और फिर ये नीचे आएगा माइनस का साइन अल्फ़ा, और इधर ये वाली आपकी जो तीसरी रो है ये तीसरा कॉलम बनाएगी, तो ये आएगी ज़ीरो, फिर माइनस का साइन अल्फ़ा और कॉस अल्फ़ा। तो इस तरह से ये आपने देखा कि ये ट्रांसपोज आ गया है इस कोफैक्टर्स के matrix का, और यही एडजॉइंट ए है। अब इसके बाद फाइनल आपको सीधे ए इनवर्स निकालना है। A inverse is equal to one upon mod A into adjoint A, ये फार्मूला लगता है। तो वन अपॉन देखिए माइनस वन हो गया, और यहाँ पर हम इस matrix को लिख देंगे, यही एडजॉइंट ए है, माइनस वन ज़ीरो ज़ीरो, फिर ज़ीरो माइनस का कॉस अल्फ़ा माइनस का साइन अल्फ़ा, और नीचे आ गया आपका ज़ीरो माइनस साइन अल्फ़ा और प्लस का कॉस अल्फ़ा। तो इस तरह से ये हमको इनवर्स फाइंड हो गया है। इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर देते हैं और वही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो देखिए ये वन अपॉन माइनस वन क्या है, ये माइनस वन है, इसका अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आ जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो और नीचे आ जाएगा ज़ीरो, ये प्लस का कॉस अल्फ़ा हो जाएगा और ये प्लस का साइन अल्फ़ा हो जाएगा, और नीचे ज़ीरो और ये माइनस का साइन अल्फ़ा है, ये प्लस का साइन अल्फ़ा हो जाएगा, ये प्लस का कॉस है तो इसको हम माइनस का कॉस अल्फ़ा बनाएंगे। तो बच्चों इस तरह से ये हमको इनवर्स फाइंड हो गया इसका, जो कि बिल्कुल सेम टू सेम वही का वही आ गया है। तो बच्चों ये था हमारा आज का वीडियो, कैसा लगा आप कमेंट के माध्यम से हमको बताएंगे, और हमारे चैनल यूट्यूब oto maths को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करेंगे। Thank you.